किसान भाई अभी आप देख रहे हैं ये है G9 kele ki kheti, आप देख सकते हैं, और ये है प्लॉट में लगाया गया है। इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे तैयार किया गया है पेड़ी, क्योंकि ये केला है कटने वाला। एक पंजे में कितनी छिमी है ये भी हम देखेंगे। तो मैं आपको ऊपर की साइड नहीं दिखाऊंगा, मैं नीचे की साइड को काउंट करके दिखाऊंगा। तो आप देख सकते हैं ये है एक पंजा, यहाँ पे आप देखिए एक पंजा है। तो हम काउंट करते हैं यहाँ से, देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, ये देखिए सोलह, दो अट्ठारह, यानी कि एक पंजे में अट्ठारह है। और ये कहाँ पे है, नीचे की साइड में आप देख सकते हैं। ये ऊपर की साइड में काउंट नहीं कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं मैं आपको दिखाया नीचे की साइड में काउंट करके। तो ऐसे जो है हम एक और जो है काउंट करके दिखाएंगे, क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि जो ज़्यादा है वो उसी को हम काउंट कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे चलते हैं और एक और पौधे में और जो इसकी छिमी बनी हुई है इसमें भी मैं आपको नीचे की साइड दिखाऊंगा, ऊपर नहीं दिखाऊँ, क्योंकि वहाँ पे इतनी हाइट है कि वहाँ तक हाथ नहीं पहुँच सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो, ये देखिए चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, एक तेरह। ये देखिए इसमें तेरह है, अभी मैं आपको दिखाया था उसमें अट्ठारह था। तो ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है कि नीचे की साइड में अगर आप देख रहे हैं तो सब में बराबर होगा, किसी में कम हो सकता है, किसी में ज़्यादा हो सकता है। तो इसीलिए आपको जो है ये नीचे की साइड, क्योंकि ऊपर की साइड में देखिए पंजा काफ़ी अच्छा बना हुआ है, नीचे की साइड में आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए ये पौधा तैयार है, इसके भी जो है कटने वाले हैं, इसके जो घार हैं, तो इसमें भी हम काउंट कर लेते हैं। ये देखिए तीन, दो पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, अट्ठारह, अट्ठारह इसमें भी है, आप देख सकते हैं। तो किसान भाई जब नीचे की साइड में अगर अट्ठारह है तो ऊपर कुछ ज़्यादा होंगे। तो किसान भाई अभी जो मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाया काउंट करके, काफ़ी अच्छे बने हुए हैं ऊपर की साइड में, आप देख सकते हैं। तो किसान भाई ऐसे यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए, ताकि जो भी नए अपडेट हैं वो आपको मिलता रहे। एक चीज़ और मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, इसमें कितना है देखिए, यहाँ पे दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस। इसमें देख सकते हैं आप बीस है एक पंजे में। ये भी नीचे की साइड है, मैं ऊपर की साइड काउंट नहीं कर रहा हूँ। तो किसान भाई काफ़ी अच्छे बने हुए हैं, काफ़ी अच्छा इसका ग्रो है। अगर इसकी जो है, अगर हम पंजे की बात करें तो पंजे काउंट करने के लिए हमें सीढ़ियाँ लगानी पड़ेगी। अभी जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि अगर पंजे में कितने, एक घर में कितने पंजे बने हुए हैं। तो किसान भाई अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें Comment बॉक्स में Comment कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। तो किसान भाइयों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।